नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक बहुत ही पुरानी, बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी, जो कि हमारे वेदों में, हमारे शास्त्रों में जिसका उल्लेख मिलता है। ये कहानी है राजा बलि की। जी हाँ, विष्णु के वामन अवतार से जुड़ी हुई। तो आइए देखते हैं इस कहानी को। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक chamatkari totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। आप हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। असुरों के राजा बलि, जिनकी चर्चा पुराणों में बहुत होती है, अपार शक्तियों के स्वामी, लेकिन धर्मात्मा, दान पुण्य करने में कभी पीछे नहीं रहते। उनकी सबसे बड़ी खामी ये थी कि उन्हें अपनी शक्तियों पर घमंड हो गया था और देवताओं का घोर विरोध करने लगे। भारतीय इतिहास में राजा बलि की कहानी सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। समुद्र मंथन से प्राप्त अमृत पीकर देवता जब अमर हो गए तो देवासुर संग्राम छिड़ गया और इंद्र द्वारा वज्र आहत होने पर बलि की मृत्यु हो गई। ऐसे में तुरंत ही शुक्राचार्य ने मंत्र बल से उन्हें पुनः जीवित कर दिया, लेकिन उनके हाथ से इंद्रलोक का बहुत बड़ा क्षेत्र चला गया और वहां पर फिर से देवताओं का साम्राज्य स्थापित हो गया। राजा बलि ने देवताओं द्वारा हार जाने के बाद अपनी शक्ति एकत्रित की और तपस्या के बल पर फिर से शक्तिशाली बन गया। तब उसने देवताओं से बदला लेने की ठानी और इसके लिए उसने एक बार फिर अश्वमेध यज्ञ किया। ये उसका सौवां यज्ञ था। उसने अपनी संपूर्ण शक्ति के साथ एक बार फिर इंद्र के राज्य पर कब्जा किया। एक बार फिर से देवताओं पर संकट आ गया। बिना अमृत पिए भी राजा बलि इतना मायावी बन गया था, उसको मारने की किसी में शक्ति नहीं थी। वामन ऋषि कश्यप और पत्नी अदिति के पुत्र थे। वो आदित्यों में बारहवें थे। ऐसा माना जाता है कि इंद्र के छोटे भाई थे और राजा बाली के सौतेले भाई। विष्णु ने इसी रूप में जन्म लिया। देवता बलि को नष्ट करने में असमर्थ थे। बलि ने देवताओं को यज्ञ करने जितनी भूमि दे रखी थी। सभी देवता अमर होने के बावजूद उसके खौफ के चलते छिपते रहते थे। तब सभी देवता विष्णु की शरण में गए। विष्णु ने कहा कि वो भी उनका भक्त है, फिर भी वो कोई युक्ति सोचेंगे। तब विष्णु ने अदिति के यहाँ जन्म लिया और एक बार जब राजा बलि यज्ञ की योजना बना रहे थे, तब विष्णु ब्राह्मण वेश में वहां दान लेने पहुंच गए। उन्हें देखते ही शुक्राचार्य ने उन्हें पहचान लिया। शुक्राचार्य ने बलि से कहा कि वो विष्णु है और कोई भी वस्तु उन्हें दान में देने का वादा मत करना। लेकिन बलि ने शुक्राचार्य की बात नहीं सुनी और वामन के दान मांगने पर तीन पग भूमि दान में दे दी। जब जल छोड़कर सब दान कर दिया गया, तब ब्राह्मण वेश में वामन भगवान ने अपना विराट रूप दिखाया। एक पग में भूमंडल नाप लिया।
दूसरे में स्वर्ग और जब तीसरा पग रखने की बारी आई, तब भगवान विष्णु ने बलि से पूछा कि तीसरा पग कहाँ रखूं? तब पूछने पर बलि ने मुस्कुराकर कहा, अब तो मेरा सिर ही बचा है। इस प्रकार विष्णु ने तीसरा पग बलि के सिर पर रखा। उसकी भक्ति से प्रसन्न होकर विष्णु भगवान ने उसे पाताल लोक में कलयुग के अंत तक राजा बने रहने का वरदान दे दिया। तब बलि ने विष्णु से एक और वरदान मांगा। राजा बलि ने कहा कि भगवान, अगर आप मुझे पाताल लोक का राजा बना रहे हैं तो मुझे वरदान दीजिए कि मेरा साम्राज्य शत्रुओं के प्रपंचों से बचा रहे और आप मेरे साथ रहें। अपने भक्त के अनुरोध पर भगवान विष्णु ने राजा बलि के निवास में रहने का संकल्प लिया। पातालपुरी में राजा बलि के राज्य में आठों प्रहर भगवान विष्णु सशरीर उपस्थित रहकर उसकी रक्षा करने लगे। इस तरह से बलि निश्चिंत होकर सोता और पूरी पातालपुरी में शुक्राचार्य के साथ रहकर एक नए धर्म राज्य की व्यवस्था संचालित करता। इधर बैकुंठ में सभी देवी देवता और लक्ष्मी जी अत्यंत चिंतित हुए। तब इस कठिन काल में नारद जी ने mata laxmi को एक युक्ति बताई। उन्होंने कहा कि एक रक्षा सूत्र लेकर वो राजा बलि के पास अपरिचित रूप में दीनहीन दुखियारी बनकर जाएं और राजा बलि को भाई बनाकर दान में अपने प्रभु को मांग लाएं। लक्ष्मी जी राजा बलि के दरबार में पहुंची। उन्होंने आग्रह किया कि वो उसे अपना भाई बनाना चाहती हैं। राजा ने प्रस्ताव सहर्ष स्वीकार कर लिया और रक्षा सूत्र बंधवा लिया। कहा कि अपनी इच्छा के अनुरूप उससे कुछ भी मांग लो। लक्ष्मी जी तो इसीलिए वहां गई थी। उन्होंने राजा से कहा कि आप मुझे अपनी सबसे प्रिय वस्तु दे दें। राजा बलि घबरा गया। उन्होंने सोचा कि सर्वाधिक प्रिय तो मेरा ये प्रहरी है, परंतु इसे देने से पूर्व तो मैं प्राण त्यागना अधिक पसंद करूंगा। तब लक्ष्मी जी ने अपना परिचय दिया और बताया, मैं आपके उसी प्रहरी की पत्नी हूँ जिन्हें उन्होंने बहन माना था। उसके सुख, सौभाग्य और गृहस्थी की रक्षा करना भी उन्हीं का दायित्व था और बहन की ओर देखते तो उन्हें अपने प्राणों से भी प्रिय अपने इष्ट का साथ छोड़ना पड़ेगा। पर राजन, भक्त, संत और दानवीर यूं ही तो ना थे। उन्होंने अपने स्वार्थ से बहुत ऊपर बहन के सुख को माना और प्रभु को मुक्त कर उनके साथ वैकुंठ वास की सहमति दे दी। इसके साथ ही उन्होंने लक्ष्मी जी से आग्रह किया कि जब बहन बहनोई उनके घर आ ही गए हैं तो कुछ महीने वहीं रुक जाएं और उन्हें आतिथ्य का सुअवसर दें। लक्ष्मी जी ने उनका आग्रह मान लिया और श्रावण पूर्णिमा यानी कि रक्षाबंधन से कार्तिक मास की त्रयोदशी तिथि तक विष्णु और लक्ष्मी जी वहीं पाताल लोक में राजा बलि के यहाँ रहे। धनतेरस के बाद प्रभु जब लौटकर वैकुंठ को गए तो पूरे लोक में दीप पर्व मनाया गया। दोस्तों, माना जाता है कि प्रत्येक वर्ष रक्षाबंधन से धनतेरस तक विष्णु लक्ष्मी संग राजा बलि के यहाँ रहते हैं और दीपों का उत्सव यानी कि दीपावली तक वहीं पर अपना समय व्यतीत करते हैं। इसीलिए एक कारण ये भी माना गया है दिवाली मनाने का। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें बता सकते हैं। देखते रहिए chamatkari totke.